जय हिंद साथियों, नमस्कार। मैं चैतन्य कुमार स्वागत करते हैं एक नए अपडेट के साथ जो आज ही के डेट में JSSC द्वारा यहाँ पे अपडेट शेयर किया गया है। और ये JSSC द्वारा जो अपडेट शेयर किया गया है, हम लोग बात करेंगे कि ये किस vacancy के बारे में है और क्या कुछ लोगों को इस vacancy के बारे में पता था या नहीं। ये टोटल vacancy 455 पद की vacancy है, उसके बारे में अपडेट है। हम बात करें कि या वो उत्पाद सिपाही की vacancy थी या कोई और vacancy. तो सबसे पहले बता दूं कि ये जो vacancy अपडेट जो बताई गई है वो सोलह ऑब्लिक दो हज़ार बाईस की जो vacancy नंबर है, कहा जाए तो 2022 की जो सोलहवीं नंबर की जो vacancy है उसके बारे में अपडेट है। और वो एक मैट्रिक स्तर की vacancy है जो हर कैंडिडेट एलिजिबल हैं या नहीं, इसके बारे में भी हम बात कर लेंगे। इसकी क्या अर्हता है, क्या योग्यता है, इसके बारे में भी हम इसी वीडियो में बात करेंगे। तो बता दें कि इसका जो ऑनलाइन समय सीमा रखा गया था, जो आपसे आवेदन मांगा गया था ऑनलाइन, उसकी डेट तीस नौ दो हज़ार बाईस से लेकर के तीस दस दो हज़ार बाईस तक की मध्यरात्रि तक रखी गई थी, जो आज ही के डेट से ऑनलाइन होने वाली थी ये vacancy. लेकिन तकनीकी कारणों से कुछ असुविधा होने के कारण से इसकी समय सीमा में, ऑनलाइन समय सीमा में संशोधित डेट आज के डेट में जो जारी करता है वो संशोधित डेट है दस दस दो हज़ार बाईस से दस ग्यारह दो हज़ार बाईस के मध्यरात्रि तक आप ऑनलाइन अब कर पाएंगे। जिसका परीक्षा शुल्क जो भुगतान है तो बारह तारीख तक आप मध्यरात्रि तक ऑनलाइन पेमेंट कर पाएंगे। फिर फोटो और सिग्नेचर के बारे में इसी तरह से क्रमबद्ध डेट यहाँ पे आप शेयर किया गया है, आप देख पाएंगे। तो हम बात करें कि ये जो vacancy है किसके विभाग से है, तो ये vacancy के बारे में बात करते हैं। जो सोलहवें नंबर की vacancy है, हम लोग चलते हैं उस अपडेट की ओर। जो सोलहवें नंबर की vacancy कितने पद पे और किन लोग की अर्हता है उसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। तो हम वो vacancy के अंडर आ चुके हैं जो विवरणिका संख्या सोलह ऑब्लिक दो हज़ार बाईस की है, जिसके बारे में आज ही Notice दिया गया है। और ये vacancy जो मैट्रिक स्तरीय यानी 10th लेवल की vacancy है और इसमें क्या-क्या योग्यता है इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। तो ये vacancy जो थी दो तरह के पोस्ट पे निकाली गई थी और टोटल पोस्ट की संख्या 455 पद पे यहाँ पे बहाली है। पहला कीट पालक एवं समकक्ष उद्योग विभाग से संबंधित है, जिसके अंतर्गत दो सौ छियासठ पद पे बहाली निकाली जानी है, जो कोटिवार रिक्ति यहाँ पे देखने को मिल रहा है। आप साइट पे जा कर के जो vacancy नंबर सोलह है, ब्रोचर नंबर सोलह, उस पर जा कर के आप देख पाएंगे। दूसरी नंबर जो पोस्ट है वो है कुशल शिल्प एवं समकक्ष पद और उद्योग विभाग से संबंधित। इसमें भी कोटिवार रिक्तियां हैं और टोटल इसमें एक सौ सतासी पद है। इस तरह से दोनों पोस्ट मिला करके आपको चार सौ पचपन पद पे ये बहाली निकाली गई थी, जो आज के डेट से ऑनलाइन होने वाली थी। अब इसे संशोधित करके दस तारीख दसवां मंथ महीना और दो हज़ार बाईस से अब स्टार्ट होगी। बात करें इसमें क्या-क्या योग्यता है, तो जो पहले नंबर की पोस्ट है जैसे कीटपाल एवं समकक्ष उद्योग विभाग से संबंधित जो ये ग्रुप सी लेवल की vacancy है, इसका पे लेवल जो है यहाँ पे शेयर किया गया है। बात करें फिर इसकी योग्यता के बारे में, तो इसमें टेंथ आपका अनिवार्यता है, टेंथ मिनिमम योग्यता रखती है। उसके बाद एक साल का आपको सर्टिफिकेट होना चाहिए, जो चाईबासा स्थित संस्थान है, जो रेशम तकनीकी संस्थान है चाईबासा में स्थित, वहाँ से एक साल का सर्टिफिकेट आपको होनी चाहिए। दूसरी बात करें तो 10th लेवल की vacancy twelve ten plus two जो इंटर व्यवसायिक कोर्स है, जिसमें सेरिकल्चर जो रेशम कीट वगैरह पालन से संबंधित अध्ययन किया जाता है, उसके बारे में कोर्स की आवश्यकता है। ये सर्टिफिकेट है तो आप पहले नंबर पद को फिल कर पाएंगे। बात करें दूसरे नंबर जो पद है, जो कुशल शिल्प मतलब जो एक अच्छे शिल्पकार के रूप में की बहाली है, ये भी ग्रुप सी लेवल की vacancy है। इसमें भी जो वेतनमान है, जो पे लेवल है, इसमें भी शेयर किया गया है। फिर जो ये vacancy है, ये पोस्ट जो है, उसके लिए भी आपको मिनिमम टेंथ की अर्हता रखती है और हस्तशिल्प के लिए एक साल का सर्टिफिकेट आपका होना अनिवार्य है। कुल मिलाकर के कहा जाए तो जनरल कैटेगरी जो छात्र जो टेंथ, साधारणतः टेंथ या ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन किए हैं, उन लोग यहाँ पे फिल नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे वन ईयर और टू ईयर का सर्टिफिकेट मस्ट कर दिया गया है, जो सेरिकल्चर से संबंधित जो चाईबासा में स्थित संस्थान है वहाँ से प्राप्त होनी चाहिए। दूसरी बात करें तो हस्तशिल्प से संबंधित आपको जो सर्टिफिकेट है, सेरिकल्चर का सर्टिफिकेट है, उसकी योग्यता रखती है। जो ये योग्य, जिनके पास ये सर्टिफिकेट है वो लोग अपना फॉर्म फिल कर पाएंगे। उम्र सीमा की बात करें तो न्यूनतम अट्ठाईस वर्ष रख, अठारह वर्ष रखा गया है और अधिकतम जो है कोटिवार यहाँ अलग-अलग उम्र सीमा रखी गई है, जो आप इस पे ब्रोचर पे देख पाएंगे। कट ऑफ सीमा जो रखा गया है एक आठ दो हज़ार इक्कीस से लेकर के एक आठ दो हज़ार बाईस इक्कीस जो ये मैक्सिमम एज है और ये मिनिमम एज का उम्र सीमा रखी गई है।
ये बातें थी जो कहा जाए तो दूसरी बात करें कि उत्पाद सिपाही से संबंधित, तो उत्पाद सिपाही से संबंधित अभी किसी भी तरह से कोई भी अपडेट नहीं है। ये संभावना ये लगा जाती है कि 1932 की जो खतियान है उसके आधारित पे यदि ये निकालने के लिए इच्छाएं हैं तो vacancy वापस ली जा सकती है और इस पे फिर संशोधित करके इसका एडवर्टाइजमेंट फिर से किया जाएगा। बात करें CGL को लेकर के, तो CGL भी की vacancy भी जो रमेश हांसदा के केस से प्रभावित है, वो सेम कंडीशन जैसा कि Excise वाला में हमने बताया वैसा ही CGL वाली vacancy पे भी बाधाएं ये आ रही है। उम्मीद करते हैं आपको इस वीडियो में बहुत कुछ समझ पाए होंगे और आप निरंतर देख रहे होंगे कि एक गहरी नींद के बाद JSSC जग चुकी है। और विश you all, जो लोग इसके काबिलियत हैं, जो लोग इसकी अर्हता रखते हैं, उन लोगों के लिए शुभकामनाएं। धन्यवाद।